हेलो एवरीवन, नमस्कार। PATH IAS ACADEMY के यूट्यूब चैनल में आप सभी का ढेर सारा स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज चला रहे हैं, जिसमें हम MAINS TEST SERIES के जो हमारे रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स हैं उनकी आंसर कॉपीज़ को डिस्कस कर रहे हैं, ताकि आप अपनी आंसर राइटिंग स्किल को इम्प्रूव कर सकें और CGPSC MAINS एग्जाम में बेटर परफॉर्म कर सकें। अगर आप 24 जून को आयोजित होने वाले CGPSC MAINS एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, आपके लिए यह सेशन तो हेल्पफुल होगा ही। लेकिन किसी कारणवश जो स्टूडेंट्स इस बार जो है CGPSC PRELIMS क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं, उन्हें भी निराश होने की जरूरत नहीं है। समय का सदुपयोग करते हुए आपको यह सेशन लगाना चाहिए, आपके लिए भी यह जो है बहुत ही कारगर साबित भविष्य में होगा। इस सीरीज के बहुत सारे पार्ट्स हमने रिलीज कर दिए हैं। सीजीजीएस, मैथ्स और सोशियोलॉजी के Videos आ चुके हैं। अगर आपने इन Videos को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर इन Videos को देख सकते हैं। आज मैं आपके सामने हमारा CGPSC MAINS TEST SERIES का टेस्ट नंबर 4, जो कि 6 मार्च 2024 को आयोजित हुआ था, उसका Indian History वाला पार्ट के आंसर कॉपीज लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुआ हूं। तो इसको हम आज क्या करेंगे, चर्चा करेंगे। लेकिन पहले हम यह देख लेते हैं जो नए स्टूडेंट्स हैं जो अभी CGPSC की तैयारी करना स्टार्ट किए हैं, आंसर राइटिंग स्टार्ट किए हैं, उनसे थोड़ा हम चर्चा कर लेते हैं कि सबसे पहले आपको आंसर राइटिंग की शुरुआत कैसी करनी चाहिए। तो सबसे पहला जो आपका काम होगा वो होगा सिलेबस। सबसे पहले आप सिलेबस का प्रिंट निकालें, उसका जो भी सब्जेक्ट की आप तैयारी कर रहे हैं उसके जो कीवर्ड्स लिखे हुए हैं उसको पढ़ना स्टार्ट करें, उसका क्रक्स बनाएं, शॉर्ट नोट्स बनाएं और उसकी आंसर राइटिंग स्टार्ट करें। आंसर राइटिंग कैसे करेंगे, तो आपका जो दूसरा स्टेप होगा वो होगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। सबसे पहले आप जो है CGPSC द्वारा विगत वर्षों में पूछे गए जो प्रश्न है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, उसके आंसर फ्रेम करने की आपको कोशिश करनी है। आपके लिए बहुत अच्छा सवाल ये हो सकता है कि सर ये जो, अ, सिलेबस है और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो हमें कहाँ मिलेंगे, तो आपको कुछ नहीं करना है, हमारा PATH IAS ACADEMY का जो एप्लीकेशन है उसे डाउनलोड करना है, वहां पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा। इसके अलावा जो है डिस्क्रिप्शन में हम हमारा व्हाट्सएप चैनल का लिंक प्रोवाइड कर देंगे, जिसको ज्वाइन करके आप इन पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हैं। तीसरा जो स्टेप होगा वो होगा आपका प्रैक्टिस क्वेश्चन। आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगा लिया, अब आपको क्या करना है, प्रैक्टिस क्वेश्चंस बनाने हैं। तो प्रैक्टिस क्वेश्चंस के लिए सबसे बेहतरीन जो तरीका है वो होता है MAINS TEST SERIES ज्वाइन करना। तो CGPSC MAINS TEST SERIES 2023 जो है वो हमारा 24 फेब से स्टार्ट हो चुका है, जो कि 16 मई 2024 तक चलेगा।
बेहतरीन बात यह है कि ये ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में अगर आप राज्य के किसी भी कोने में, बल्कि राज्य नहीं बल्कि देश के किसी भी कोने में और CGPSC की तैयारी कर रहे हैं तो ऑनलाइन आप जो है हमारा CGPSC MAINS TEST SERIES ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, रजिस्ट्रेशन ओपन है। अभी जो है राउंड वन पूरा लिया जा चुका है, राउंड टू चल रहा है। राउंड टू में हम क्या कर रहे हैं, पेपर वाइज एग्जाम ले रहे हैं। हर पेपर और हर पेपर में दो दो दिन का समय दिया गया है आपकी तैयारी करने के लिए। जब हम राउंड थ्री में जाएंगे तो बिल्कुल एज इट इज उस तरीके से एग्जाम लेंगे जिस तरीके से CGPSC जो है एग्जाम लेता है, यानी कि चार दिन में पूरे सात पेपर हम कंडक्ट करेंगे सेम टाइम में, उसी टाइम पे जिस टाइम पे CGPSC लेता है। तो अगर आप CGPSC MAINS TEST SERIES में अपीयर होना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, कॉल करना है nine triple one nine double two nine double two में। ठीक है, तो आप जो है हमारा CGPSC MAINS TEST SERIES जो है ज्वाइन कर सकते हैं। तो अब हम अपने टॉपिक में आते हैं। आज जो है मैं आपको टेस्ट नंबर जो फोर है वो मैं आपके सामने लेकर आया हूं, जिसमें हमने दो पार्ट पूछा था, Indian History का मॉडर्न पार्ट और सीजी हिस्ट्री का मॉडर्न। सीजी हिस्ट्री जो है गिरीश सर के द्वारा जो है इनके Videos बनाए जा चुके हैं। अगर आपने इन Videos को नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं। ठीक है, आज मैं आपको Indian History के क्वेश्चंस डिस्कस करने वाला हूं। तो सबसे पहला प्रश्न, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो दो मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं उसकी वर्ड लिमिट कितनी होती है, थर्टी होती है। ठीक है, तो आ, हम जो है ये आपको पता होना चाहिए कि दो मार्क्स के CGPSC जो है पचहत्तर मार्क्स वाले सेक्शन में कितने क्वेश्चंस पूछता है, तो सर आठ क्वेश्चन पूछता है। लेकिन राउंड वन जो है हम जो है सब्जेक्ट वाइज लेते हैं, इसलिए हमने CGPSC पैटर्न को फॉलो नहीं किया है। CGPSC का पैटर्न जो है वो आपका राउंड टू राउंड थ्री में फॉलो किया जाएगा, इसलिए यहाँ पे दो नंबर के आपको पांच क्वेश्चंस दिखेंगे। तो पहला प्रश्न ये कह रहा है, पहला प्रश्न कह रहा है कि what is the Kamagatamaru incident. ठीक है, आप जो है कीवर्ड्स में ध्यान देते जाइए। व्हाट इज पूछा है यानी कि सीधा सीधा आपको जो भी आपको इस इंसिडेंट के बारे में पता है वो आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर टू बोल रहा है define deindustrialisation policy of Britishers. Question number three, who started the Young Bengal movement and from where. देखिए ये सीधा सीधा प्रश्न है। CGPSC PRELIMS में जब आप सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म पढ़ते हैं तो ये सारी चीजें जो है आप डेफिनेटली पढ़ते हैं, कोई बाहर से क्वेश्चन आता नहीं है। और प्रश्न सीधा सीधा पूछा है हु, हु स्टार्ट, अगर आपने दे दिया और आपने बता दिया कि कहां से स्टार्ट हुआ है तो आपको यहाँ पे दो नंबर मिल सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चंस की डिमांड ही इतनी है। ठीक, क्वेश्चन नंबर फोर बोल रहा है describe Raja Ram Mohan Roy as a leader of the socio religious movement. ठीक, क्वेश्चन नंबर फाइव बोल रहा है what were the downward filtration theory of एजुकेशन। अभी मैं सिर्फ आपको जो हम टेस्ट नंबर 4 में मॉडर्न हिस्ट्री में जो क्वेश्चंस पूछे हैं वो मैं आपको बता रहा हूं। अभी हम आंसर कॉपीज, हमारे जो स्टूडेंट की आंसर कॉपीज है उसको भी हमें आपको दिखाऊंगा और डिस्कस करूंगा कि क्या उसमें बेहतर हो सकता था। और लास्ट में मैं आपको जो है हमारा मॉडल आंसर की जो एक्सप्लेनेशन है वो भी मैं आपको पढ़ के बताऊंगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चंस हमने 2 नंबर के पूछे हैं। इसके बाद 4 मार्क्स के क्वेश्चन आए हैं। 4 मार्क्स में आपको वर्ड लिमिट पता होना चाहिए कितना है, तो 60 वर्ड्स की वर्ड लिमिट होती है, जो कि आपको 5 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे CGPSC MAINS एग्जाम में। हम भी जो है 5 क्वेश्चंस पूछे हैं, जिसमें 4 नंबर का पहला प्रश्न और हमारे टेस्ट का छठवां प्रश्न ये कह रहा है कि डिस्क्राइब सेपरेट और कम्युनल इलेक्टोरेट सिस्टम। ठीक, आ, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको जो आपको पता है डिस्क्राइब बोल दिया, यानी आप, जो आपको पता है वो आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 7 बोल रहा है कि it was not the partition of Bengal but the partition of Indian in 1905 by the Britishers. Explain करना है आपको, 4 नंबर का प्रश्न है, तो आपको इन प्रश्नों को बताना है। What was the purpose of Home Rule League movement. ठीक है, तो जब भी ऐसा प्रश्न आएगा कि आपको पर्पस बताने हैं तो 4 मार्क्स के क्वेश्चंस हैं, तो आप इनका जो उद्देश्य है, जो पर्पस है वो डायरेक्टली जो है आप बता सकते हैं। Comment on the policies of viceroy Lord Curzon. ठीक, और क्वेश्चन नंबर 10 बोल रहा है कि write a short note on Jallianwala Bagh massacre. ठीक, तो ये 4 नंबर के आपके कितने क्वेश्चन हुए, 5 क्वेश्चन हुए। 8 मार्क्स के जो वर्ड लिमिट है वो होता है आपका 100 वर्ड। इसमें हम 5 क्वेश्चंस पूछे थे। CGPSC जो है आपको 3 प्रश्न पूछेगा। ठीक, हमारा पहला प्रश्न 8 मार्क्स का कह रहा है the non cooperation movement was a reflection of Indian public sentiment, explain. ठीक, अगला प्रश्न कह रहा है how was the Ilbert bill discriminatory for Indians. अगला प्रश्न what was the purpose of the document title the Philiosophy of bomb. कुछ प्रश्न जो है हम जो है बहुत अच्छा पूछे हैं, जो कि CGPSC MAINS एग्जाम में भी आने की पूरी संभावना है। ठीक है, अगला प्रश्न बोल रहा है mention about the social reform movement led by the man for the upliftment of women. अगला प्रश्न है enumerate the various factor that lead to this tribal uprising in the 19th century. ठीक, तो ये हमने 5 प्रश्न पूछा था। अगला जो है 15 मार्क्स का क्वेश्चन, आपको वर्ड लिमिट पता होना चाहिए कितना है, 175 वर्ड इसकी क्या है वर्ड लिमिट है। CGPSC 2 प्रश्न पूछता है जिसमें एक अथवा यानी कि और होता है। हम चूंकि पैटर्न को फॉलो नहीं कर रहे, अभी हम सब्जेक्ट वाइज ले रहे हैं, इसलिए यहाँ पे 15 मार्क्स के 2 क्वेश्चंस पूछे गए हैं, जिसमें पूछा गया है कि write a critical note on consequences of ruin of handicraft industry under the rule of the East India Company. ठीक, अगला जो प्रश्न है वो है बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इसकी मैं आंसर्स मैं आपसे डेफिनेटली डिस्कस करूंगा। अभी इसी मैं प्रश्न पढ़ देता हूं। The main objective of the Morley Minto reform was to confuse the liberal and the divide the nationalist and destroy the national unity by adopting the communal electorate system.
explain. ठीक, तो ये हमारे क्वेश्चन जो कि हमने टेस्ट नंबर फोर के पार्ट वन यानी Indian History का जो मॉडर्न वाला जो सेक्शन है उसमें हमने पूछा है। ठीक, इसका पहला प्रश्न जो आ, मैं आपके सामने हमारे स्टूडेंट्स के आंसर कॉपी का स्क्रीनशॉट लेकर आया हूं, इसको हम डिस्कस करते हैं। तो पहला प्रश्न बोल रहा है कि कामागाटू प्रकरण क्या है। तो पहले आपको जब भी आप क्या है वाला प्रश्न करेंगे तो आपको सीधा ये बताना है कि इंसिडेंट है क्या। अब आप इसमें आंसर फ्रेम कैसे कर सकते हैं, तो देखिए दो नंबर का प्रश्न है। दो नंबर के प्रश्न में डिमांड ये होता है कि आप जो है मुख्यतः कम से कम चार पॉइंट जो है आप फैक्ट बता दें। जब आप चार पॉइंट फैक्ट बताएंगे तो हर एक पॉइंट में आपके आधे नंबर मिलेंगे और आपको पूरे दो नंबर मिलने की पूरी संभावना है। तो Kamagatamaru जो इंसिडेंट है उसमें आपको सबसे पहले जो फैक्ट याद आ सकते हैं वो आ सकते हैं कि ईयर कब स्टार्ट हुआ था, ये आप बता सकते हैं। ठीक है, उन्नीस सौ चौदह आपको याद होना चाहिए। इसके अलावा इसके जो लीडर थे वो थे आपके गुरदीप सिंह। क्या था ये पूछा है तो ये आपको बताना बहुत जरूरी है कि जापानी जहाज था जो कि वर्नाकुलर गया, कनाडा गया, वहां पे उनको एंट्री नहीं मिला, फिर वापस कलकत्ता आया, फिर झड़प हुई जिसमें 18 लोगों की जान चली जाती है और कितने यात्री सवार थे तो 376 यात्री सवार थे। ये मैंने अब तक पांच छह फैक्ट बोल दिए। ये छह फैक्ट में आपको जो है चार फैक्ट अगर आप लिख लेते हैं तो आप पूरे मार्क्स आपको मिल सकते हैं। अब बच्चे ने क्या लिखा है, बच्चे ने लिखा है Kamagatamaru वाज अ जापानी शिप। पहला पॉइंट इसने बता दिया भैया जापानी शिप था। Which was voyage from India, बिल्कुल इंडिया से नहीं आया था, यहाँ पे फैक्चुअली गलत हुए हैं। इंडिया से जो है आपका कनाडा नहीं गया था, वो जापान जो है आपका वहां से कनाडा गया था। ठीक है, उन्नीस सौ चौदह, ठीक है, it covered around 500 Japanese, देखिए ठीक है 500 नहीं बल्कि 376 जो आपके पंजाबी हैं या कहें हम इंडियन हैं, वो पंजाबी रीजन के थे। ठीक है, मोस्टली सिख थे और हिंदू कम्युनिटी से भी थे और मुस्लिम कम्युनिटी से भी थे। तो आप इंडियन वर्ड यूज करेंगे तो बेटर है, लेकिन पंजाबी भी ओके है। Who were migrating to Canada for employment, बिल्कुल सही है। On advice of British Canada government issued circular to not to bring ship which are directly routed to Canada. ठीक है, this lead to violence and Punjabi were set back for India, बिल्कुल कनाडा वापस आ जाते हैं। इसके बाद इन्होंने एक पॉइंट और लिखा है जो कि लिखा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Canada government in 2016 apologise for this act. ये न्यूज में बना भी इसलिए हुआ था कि कनाडा गवर्नमेंट ने 2016 में क्या किया था, माफी मांगा था, लेकिन नंबर कितने मिले हैं तो एक नंबर मिले हैं, इसलिए एक नंबर मिले हैं। सबसे पहला तो ये कि आप ये देखेंगे कि यहाँ पे उन्होंने फैक्चुअली गलत हुआ है, दो जगह इन्होंने गलती किया है। पहला तो 500 इन्होंने बता दिया जो कि 376 था।
दूसरा सबसे बड़ी गलती इनसे ये हुई है कि इन्होंने वर्ड लिमिट का ख्याल नहीं रखा है। आप जो भी आंसर राइटिंग फ्रेम करेंगे, दो मार्क्स के नंबर, दो मार्क्स का जो आंसर राइटिंग करना बहुत मुश्किल है। आपके माइंड में जितना फ्रेम हुआ है, जितने भी इंपॉर्टेंट चार फैक्ट आप बताने वाले हैं, चार से पांच, वो आप चार लाइन जो आपको मिलेगा उसमें आप कवर करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट ना छूट जाए, इसलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट आप पहले लिखेंगे। तो देखिए इनकी क्या हुई है, वर्ड लिमिट एक्सीड हुई है। ठीक है, तो आपको कितने लाइन मिलेंगे, चार लाइन मिलेंगे और आपको चार लाइन में अपने आंसर को क्या करना है, कंप्लीट करना है। तो दूसरी गलती। तीसरी गलती, अगेन इन्होंने फैक्ट गलत लिखा, 2018 लिख दिया है, 2016। देखिए यहाँ पे अगर आपको ईयर याद नहीं आ रहा है या फिर आप कंफर्म नहीं है, तो अगर आप नहीं भी लिखेंगे, आप अगर सिंपली ये भी लिख देते हैं कि कनाडा गवर्नमेंट ने इस कृत्य के लिए जो है माफी मांगी थी, अपोलोजाइज किया था, तो भी आपको जो है इसके नंबर नहीं कटते। लेकिन चूंकि आपने फैक्ट गलत दिया तो इवेल्युएटर को आपने मौका दिया है मार्क्स काटने का। ठीक है, तो और दूसरा हम देखते हैं, दूसरा आ, आ, बच्चे की आंसर कॉपी है जो ये कह रहा है कि Kamagatamaru incident was happened on time बता दिया, फिर उन्होंने बता दिया कि ऐसी टी सर जापानी शिप, ये भी उन्होंने बता दिया, from which people from Vancouver, Vancouver जो कि कनाडा में है वहां जा रहे थे, इन्होंने बता दिया, but due to this incident it had the shift on Canada government restricted the entry, entry restrict किया, इंसिडेंट कॉस्ट मैनी डेथ, इन्होंने बता दिया कि बहुत सारी डेथ हुई है। ठीक है, तो 18 डेथ हुई थी, लेकिन इन्होंने फैक्ट नहीं दिया, कोई बात नहीं, डेढ़ मार्क्स इनको मिले हैं क्योंकि इन्होंने कुछ भी फैक्चुअल गलती नहीं की है। ठीक है, तीन से चार लाइन इन्होंने लिखा, इनसे भी गलती हुई हुई है कि वर्ड लिमिट जो है थोड़ा क्रॉस किए, हमको बिल्कुल अवॉइड करना है, एटलीस्ट पहले क्वेश्चंस में तो डेफिनेटली करना है। ठीक है, कुछ फैक्ट ये और बेहतर बता सकते थे, जैसे जापान के योकोहामा शहर का जिक्र कर सकते थे, लीडर का नाम बता सकते थे गुरदीप सिंह। ठीक है, अगर ये फैक्ट भी ये लिख देते तो ये पूरे दो मार्क्स इनको मिल सकते थे। ठीक, तो अगला जो है अब हम चलेंगे नेक्स्ट टू मार्क्स का क्वेश्चन है, वो मैं आपके सामने बता रहा हूँ। What were the downward filtration theory of education. ठीक है, बच्चे ने क्या लिखा है, बच्चे ने लिखा है the British believe that by educating a few upper class Indians they were making way for educating the masses, this educated Indian would spread the education. ठीक है, बच्चा बिल्कुल सही लिखा है क्योंकि डाउन डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी यही कहता है कि अपर क्लास या अपर मिडिल क्लास के लोगों को क्या करना है, एजुकेशन प्रोवाइड करना, ताकि वो निचले तबके के जो मासेस हैं उनको एजुकेट कर सकें। ये ओवरऑल डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी का कॉन्सेप्ट है, इसने लिखा है, इसलिए जो क्वेश्चन की डिमांड थी इन्होंने लिखा। अगर इन्होंने कौन इंट्रोड्यूस किया ये लिख देते तो पूरे दो मार्क्स इनको मिल जाते। ठीक है, दूसरों की कॉपी देखते हैं हम। एक बच्चे ने लिखा है this theory was given by Macaulay. ठीक है, मैकॉले ने दिया है बिल्कुल सही है, 1835 भी सही है, लेकिन इन्होंने स्पेलिंग गलत दे दिया है। तो आपको ग्रामेटिकल और स्पेलिंग एरर पे भी ध्यान देना है, इसके भी मार्क्स कटते हैं, ठीक। In which he made western education is best of education, saying Indian education is not better than it. देखिए बच्चे ने जो लिखा है ये डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी नहीं है, बच्चे ने कंफ्यूज करने की कोशिश की इवैल्यूएटर को। आपको जो है बिल्कुल जो क्वेश्चंस की डिमांड है क्या है लिखा है, आपको अगर पता है तो आपको क्या है ये लिखना है, ठीक है। तो डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी क्या है ये आप सीधा सीधा बता सकते हैं कि देखिए भाई ये आपका क्या है, लोअर क्लास था, ये मिडिल क्लास और ये क्या था अपर क्लास। तो अपर और मिडिल क्लास के लोगों को एजुकेट करके मास को जो है एजुकेट करना, नीचे एजुकेट करना, जिसे डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी कहा गया। इसे आप बेहतर शब्दों में लिख सकते हैं कि इस तरीके से आप लिख सकते हैं कि it was intended that modern thought and modern education would flow down from the top class, ठीक है। इस तरीके से आप लिख सकते हैं। आप कुछ और बेहतर टर्मिनोलॉजी यूज कर सकते हैं, जैसे एक वर्ड होता है स्ट्रेटा, स्ट्रेटा यानी कि होता है तबका, तो आप लोअर स्ट्रेटा अपर स्ट्रेटा इस टाइप का वर्ड यूज कर सकते हैं, निचला तबका उच्च तबका। तो आपको क्या है इस टाइप की अगर आप वर्ड्स यूज करेंगे तो आपकी आंसर जो है बेहतर दिखाई देंगे और आपको ज्यादा हाफ हाफ करके जो है ज्यादा मार्क्स मिल सकते हैं, ठीक। एक बच्चे की कॉपी और देख लेते हैं। इन्होंने लिखा है कि downward filtration theory of education was proposed by the Macaulay, ठीक है, इन्होंने स्पेलिंग सही लिखा। During British reign it promoted education in upper class which believe in trickle down to the lower class of the society. It followed trick trickle down effect, result not successful. देखिए मैंने आपको सेशन की शुरुआत में ही बता दिया था कि अगर आप दो मार्क्स में चार पॉइंट देते हैं और आपके चारों पॉइंट क्वेश्चंस के डिमांड के अकॉर्डिंग है और सही है, फैक्चुअली करेक्ट है, तो आपको पूरे मार्क्स मिल सकते हैं। तो इस बच्चे ने चारों पॉइंट्स लिखे हैं जो कि सही थे। पहले हमने कॉपी देखा उसमें किन्होंने इंट्रोड्यूस किया था ये नहीं बताया था, इसलिए आप मार्क्स कटे थे। ये चारों पॉइंट सही है, तो हमारा ये वाला क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट होता है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन जाते हैं। अब मैं आपको एक जो है चार मार्क्स का जो क्वेश्चन है वो मैं आपको दिखाता हूं। तो चार मार्क्स का जो क्वेश्चन है वो आ, देखने के लिए आपको जो है आ, एक क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेते हैं, ये वाली कर लेते हैं, ठीक है। आ, ये प्रश्न है comment on the comment on the policies of viceroy Lord Curzon, ठीक है। सबसे पहले देखिए जब आप क्वेश्चंस पढ़ते हैं तो आपका माइंड ये चलना चाहिए कि आ, क्यों पॉलिसीज ऑफ लॉर्ड कर्जन पूछा है। तो लॉर्ड कर्जन बहुत ही इंपॉर्टेंट वाइसरॉय थे, ठीक है। आ, इन्होंने बहुत सारी रिग्रेसिव रिप्रेसिव पॉलिसी बनाई थी, ठीक है, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले हुआ हमारे Indian History में, ठीक है। तो जब भी आप ऐसे क्वेश्चंस करेंगे, जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बनाएंगे, प्रैक्टिस क्वेश्चंस करेंगे, तो आपका दिमाग चलना चाहिए कि चार मार्क्स में और कौन से वाइसरॉय के बारे में पूछ सकता है, ठीक है, या गवर्नर जनरल के बारे में पूछ सकता है। तो डलहौजी है, लॉर्ड रिटन है, रिपन है, तो जो आपको इंपॉर्टेंट लगते हैं, जिन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है पॉलिसी बनाने में। तो आप उनकी आंसर राइटिंग को क्या कर सकते हैं, अपने आंसर राइटिंग में शामिल कर सकते हैं, आप उसकी आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक, तो लॉर्ड कर्जन, इन्होंने क्या लिखा, इन्होंने लिखा भाई कि 1899 से 1905 आप बता सकते हैं कि इनका टेन्योर ये था। इन्होंने क्या किया, फ्रेजर कमीशन बनाया 1902 में, ठीक है, रेलवे कमीशन बनाया, आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट बनाया। इसके अलावा जो है इन्होंने विक्टोरिया मेमोरियल बनाया। फिर 1905 में, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए जब आप आंसर राइटिंग फ्रेम करते हैं ना, तो जब से इंपॉर्टेंट जो पॉइंट होता है उसको हाईलाइट करना होता है, तो आप इसे पहले आप बताएं। सबसे इंपॉर्टेंट जो था 1905 में इन्होंने क्या किया, पार्टीशन किया था बंगाल का, ठीक है। तो ये आप सबसे पहले बताएंगे क्योंकि ये पूछ क्या रहा है, क्वेश्चंस की डिमांड है, आपकी क्वेश्चंस की डिमांड है वो है आपकी पॉलिसी। तो इनकी पॉलिसी कैसी थी, इनकी पॉलिसी डिवाइड करने वाली थी, तभी तो पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ 1905 में। तो आप ये बता सकते थे, ठीक है। तो आपको बताना इस तरीके से था कि सबसे पहले आपको बताना था कि पार्टीशन ऑफ बंगाल, फिर आप यूनिवर्सिटी एक्ट 1904 बता सकते थे, क्योंकि 1904 में उन्होंने क्या किया था, यूनिवर्सिटी एक्ट ला के सेंटर को ज्यादा पावर किया था, ठीक है, मतलब सेंट्रलाइज किया था। जो लॉर्ड रिपन जो थे ना, जिन्होंने डिसेंट्रलाइज किया था, उसको अंडू किया था उन्होंने, और क्या किया था, सेंट्रलाइज कर दिया था, सेंटर बहुत ज्यादा पावरफुल हो गया था। इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट 1904 की मैं आपको बात कर रहा हूं। इसके अलावा कलकत्ता कॉर्पोरेशन एक्ट आया 1899 में, इसमें भी इन्होंने क्या किया था, इसमें इन्होंने जो निर्वाचित सदस्य थे, जो इलेक्टेड मेंबर्स थे, उनकी स्ट्रेंथ को कम कर दिया था, ठीक है। तो यही एक कारण है कि इनकी पॉलिसी बता रही है कि किस तरीके से इंडियंस के प्रति इनका रवैया था। तो आप पहले दो लाइन में ये बता सकते हो कि इनकी जो लॉ थे वो रिग्रेसिव थे, रिप्रेसिव पॉलिसी थी, दमन करने वाली पॉलिसी थी। और आप एग्जाम्पल देते हुए जो ये मैंने तीन चार पॉइंट बताए, ये आप बता देते तो सारे पूरे के पूरे मार्क्स मिल सकते थे। लेकिन यहाँ पे बच्चे ने क्या किया, यहाँ पे बताया कि during his tenure Delhi Durbar were held on 1903। ये किसी भी तरीके से जो है इनकी पॉलिसी से रिलेटेड नहीं है, क्वेश्चंस की जो डिमांड है उससे आपकी ये लाइन मैच नहीं खा रही है, इसलिए एक नंबर जो है इवेल्युएट करने वाले ने इस बच्चे का काटा है, ठीक। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट बच्चे की हम कॉपी देखते हैं जिसमें वॉइस रॉय वाला ही हम आंसर देख लेते हैं। वॉइस रॉय वाला जो आंसर है वो है, हाँ देखिए इसमें इन्होंने क्या किया है, इसमें इन्होंने लिखा नहीं है, इसमें इन्होंने लिखा है कि कर्जन जो है डिस्ट्रक्टिव पॉलिसी करते थे, ठीक है, 1905 में पार्टीशन ऑफ बंगाल। अब यहाँ पे आप ये कर सकते थे कि अगर आपको इनके दूसरी पॉलिसी याद नहीं आ रही है, जो इन्होंने एक्ट पास की वो याद नहीं आ रहे हैं, तो आपको 1905 पार्टीशन ऑफ बंगाल याद है तो आप उसके बारे में लिख सकते हैं और बता सकते हैं कि किस तरीके से इन्होंने डिवाइड एंड रूल करने की कोशिश की।
इससे बेहतर ये होगा कि आप जो है इसको छोड़ दें। छोड़ने से बेहतर ये है कि आप अगर कुछ लिख दें तो जैसे पॉइंट फाइव नंबर मिला है, हो सकता है आप एक से डेढ़ नंबर ले जाएं क्योंकि रिलेवेंट है। आप भले दूसरे तीसरा फैक्ट नहीं दे रहे हैं, लेकिन एक फैक्ट के बेस में भी आप जो है क्वेश्चंस की डिमांड को कुछ हद तक अगर फुलफिल कर लें तो थोड़े थोड़े नंबर करके आप बढ़ सकते हैं। ठीक है, तो अगला मैं आपको इसकी जो है मॉडल आंसर मैं आपको बता देता हूं। एक डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी का मैं आपको बता दूं जो हमने पढ़ा था, इसका मॉडल आंसर में हमने दिया है the principle of downward filtration was to educate a small section of the upper and middle class of India to create a class which was Indian by colour and blood. देखो कितना अच्छे हमने वर्ड्स दिए हैं, जो भारतीय जो है रंग से और खून से क्या हो, भारतीय हो, but British in ideas, morality and intelligence. ये क्रक्स को आपको लिखना है, लेकिन वो क्या हो, व्यक्ति कैसा हो, आइडियाज, मोरालिटी और इंटेलिजेंस से ब्रिटिश ब्रिटिशर्स की तरह हो। जब आप नोट्स बनाएंगे तो इन कीवर्ड्स को आप लिख सकते हैं। तो जब भी क्वेश्चन आएगा आपको इन वर्ड्स को यूज करते हुए आंसर क्या करना है, फ्रेम करना है। ठीक है, तो this class would act as a link between the government and the general public and through this interest investor education could also be developed. हमने देखो डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी बता दिया, उसका पर्पस क्या था ये भी बता दिया कि भैया लिंक करना, जो जो कि क्या थे गवर्नमेंट जो जनरल पब्लिक के बीच में क्या करना, एक लिंक क्रिएट करना, इसका क्या था पर्पस था। ठीक, तो अब हमने एक क्वेश्चन देखा था जो कि चार मार्क्स का क्वेश्चन था, वो था हमारा वाइसरॉय का। ठीक है, तो कर्जन वाइसरॉय, फिर मैंने बताया the repressive policy of Lord Curzon were a major reason for anger among the youngster nationalist which give rise to militant nationalism in India. He passed many repressive and regressive law like Calcutta Corporation Act 1899 मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, Indian University Act 1904 which curtailed the freedom of universities. ठीक है, देखिए इस टाइप के जो वर्ड्स हैं, विच कर्टेड कम किया, ही called the universities as factories producing political revolutionaries and increased the government control over them. The Sedition Act and Official Secret Act 1904, इसका मैंने जिक्र नहीं किया था, आपको मॉडल आंसर में मिल गया। And partition of Bengal in 1905 exposed the recreationary nature of uh, British government in India. The partition of Bengal was the major reason for the growth of militant movement in India. ठीक, तो इस तरीके से हम एक्सप्लेनेशन प्रोवाइड करते हैं ताकि आप आंसर राइटिंग को फ्रेम करना सीखे कि किस तरीके से आपको आंसर राइटिंग करनी है। ठीक, अगला प्रश्न हम देखते हैं। अगला प्रश्न बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, लेकिन इसमें भी बच्चों ने गलती की है और इस तरीके से प्रश्न CGPSC पूछता भी है। बहुत ही एक्स्ट्रा एडवांस लेवल के क्वेश्चंस मेंस में नहीं आते हैं। देखिए क्या प्रश्न है कि write a note on Jallianwala Bagh massacre. Write a note पूछ दिया, यानी कि आपको जो पता है उसके बारे में आपको वो बताना है। ठीक है, तो आप जलियांवाला बाग के बारे में क्या बता सकते हैं भाई, कब हुआ था, कहां हुआ था, किस लिए हुआ था और इसके क्या आउटपुट थे। ये आप चार पॉइंट इस तरीके से तो हर क्वेश्चन के फ्रेम कर सकते हैं। तो सबसे पहला तो ये है भाई कि कब हुआ था, ये बच्चे ने बता दिया कि तेरह अप्रैल उन्नीस उन्नीस को क्या हुआ था, जलियांवाला बाग हुआ था, ठीक है। कब हुआ था ये भी आप बता सकते हैं कि बैसाखी का समय था। इसके बाद क्यों हुआ था ये बताया कि when a crowd was silently protesting against arrest of Kitchlew and Satyapal, doctor Satyapal और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू के अरेस्ट के अगेंस्ट में हुआ था, ये भी इन्होंने बता दिया। इसके बाद इन्होंने लिखा है कि अब British officer colonel O'Dwyer order to open fire on these innocent protesters. देखिए यहाँ पे जो है ना बहुत सारे बच्चे गलती किए हैं और हो सकता है कि आप जिन, जिन भी स्टूडेंट्स देख रहे हैं उसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये फैक्ट क्लियर ना हो कि जब भी जलियांवाला बाग की बात आएगी तो दो नाम आएगा, एक आएगा आपका जनरल आर डायर और एक आएगा आपका जनरल ओ डायर, ठीक है। इसकी spelling D W Y R E है, एक की डायर है आर, ठीक है, आर स्टैंड फॉर रेजिनेल्ड, ठीक है। एक डायर ये थे और एक थे माइकल ओ डायर, ठीक। देखिए जब ये मैसेकर होता है, जब प्रोटेस्ट चल रहा होता है, तब जो है माइकल ओ डायर जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर रहते हैं पंजाब के, ठीक, लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं। और जनरल आर डायर वहां के क्या होते हैं, जनरल होते हैं, जो कि जो मौका वारदात होता है, जो प्लेस होता है वहां पे क्या रहते हैं, वहां पे मौजूद रहते हैं, ठीक। तो ये ऑर्डर करते हैं इनको फायरिंग करने का, कौन, माइकल ओ डायर जो कि लेफ्टिनेंट गवर्नर है, और इन्होंने क्या किया, फायरिंग का आदेश दिया, ये क्या करते हैं, फायरिंग करते हैं, ठीक। तो आर डायर, तो यहाँ पे बच्चे जो है आर डायर और ओ डायर में कंफ्यूज हो रहे थे, तो मैं आपको इसलिए यहाँ पे फैक्ट क्लियर करा दिया। शहीद उधम सिंह जो है माइकल ओ डायर को मारते हैं, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इस तरीके से बच्चे ने जो है फ्रेम किया, बच्चे ने हंटर कमीशन के बारे में बताया कि इन्वेस्टिगेट, इस मैसेकर को इन्वेस्टिगेट करने के लिए हंटर कमीशन गठित किया गया था, लेकिन चूंकि फैक्चुअली वो कुछ जगह पे गलत था इसलिए उसे सिर्फ कितने नंबर मिले हैं, तो दो नंबर मिले हैं, ठीक। आ, अगला जो प्रश्न है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं कि इस बच्चे ने क्या लिखा है। तो इस बच्चे ने जो लिखा है वो लिखा है, देखिए टाइम बता दिया उन्नीस उन्नीस, ठीक है। Jallianwala Bagh massacre took place Punjab region में किया था, ठीक है। अरेस्ट किसके लिए किया गया, तो डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू। देखिए अगर आपको स्पेलिंग नहीं पता है, मैं अगेन कह रहा हूं, आप सैफुद्दीन भी लिख देते तो चल जाता, नंबर नहीं करते, लेकिन चूंकि स्पेलिंग और ग्रामेटिकल मिस्टेक अगर इवेल्युएटर को मौका मिला तो वो काटेगा, ठीक है। In which the meeting was organise in Jallianwala Bagh on the order of R Dyer, he sent O Dyer to stop the meeting, ठीक है। तो अगेन सारी चीजें लिखी गई है, लेकिन इन विच अगेन आप क्या कर रहे हैं, फैक्चुअली गलत कर रहे हैं। देखिए इसमें ये लिखा है कि 79 पीपल की जान गई थी, जबकि ऑफिशियल डाटा ये है, हालांकि बहुत सारे लोगों की जान गई थी इससे ज्यादा, लेकिन 379। तो आप ये कर सकते हैं, अगर बचना है तो आप ये कर सकते हैं मैनी पीपल किल्ड, या आप ये बता सकते हैं कि मोर देन 350 या अराउंड 380 तो भी आपको नंबर नहीं मिलेंगे, लेकिन आप एग्जैक्ट डेटा दे रहे हो और डेटा में इतना डिफरेंस है तो आपकी डेफिनेटली नंबर कटेंगे। तो आपको फैक्चुअली करेक्ट होना जरूरी है, जिस तरीके से यहाँ पे गलती हुई है, इसलिए इतना सब सही लिखने के बाद भी इस बच्चे को सिर्फ दो नंबर मिले हैं। ठीक, आ, अगला जो है इस बच्चे ने लिखा है, देखिए इस बच्चे ने फिर अगेन डेट गलत कर दिया। अगर आपको डेट याद नहीं आ रहा फिर मैं कह रहा हूँ कि आप अप्रैल उन्नीस उन्नीस भी लिख सकते थे, ठीक है, बैसाखी के टाइम था। अगेन बच्चे ने गलती की है, 473 पीपल किल्ड लिखा है जबकि 379 है, बाकी इन्होंने सही लिखा है। अगेन इतने इजी प्रश्न में भी देखिए मैं तीन कॉपीज आपके सामने इस क्वेश्चंस की दिखाया हूं, इतने इजी क्वेश्चन में भी बच्चों को सिर्फ दो दो नंबर मिले हैं। ठीक है, तो थोड़ा सा जो गलती है, जो फैक्चुअली गलत है, उसको आप अगर करेक्ट करते हैं, पहले से तैयार रहते हैं कि ये प्रश्न आएगा, मुझे ये ये पॉइंट लिखने, तो यहाँ पे जो है फुल मार्क्स लिया जा सकता है। ठीक, तो अगला जो प्रश्न है, अब हम अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला जो प्रश्न है वो है आपका आ, आठ मार्क्स के क्वेश्चंस की बात करते हैं। The Philiosophy of bomb नामक दस्तावेज का उद्देश्य क्या है? What was the purpose of the document title the Philosophy of Bomb? ठीक है, बहुत बढ़िया प्रश्न है। ठीक, आ, इसको मैं बताता हूं कि पहले हम मॉडल आंसर बाद में डिस्कस करेंगे, पहले बच्चे ने क्या लिखा है देख लेते हैं। The Philosophy of Bomb was written Bhagwati Charan Vohra, एक नाम आपको पता चल गया, भगवती चरण वोरा ने इसको दिया था। ठीक, it was written in to criticise the document written by Gandhi ji. Gandhi ji को इन्होंने मेंशन कर दिया। गांधी जी की जो आर्टिकल था the cult of बम, इसके अगेंस्ट में जो है ये डॉक्यूमेंट आया जिसका नाम था Philiosophy of bomb. तो मेन मेन जो है एच एस आर इन्होंने क्या कर दिया, मेंशन कर दिया। तो मेन मेन जो पॉइंट है इन्होंने आ, कर दिया है। ठीक है, गांधी जी नॉन वायलेंट मेथड जो आ, जो कि इस डॉक्यूमेंट में बताया गया है कि नॉन वायलेंट मेथड और वायलेंट मेथड जो जस्टिस के लिए, इनजस्टिस के लिए, जिसके विरोध में जो गांधी जी सत्याग्रह की बात करते हैं, ठीक है, तो उसके विरोध में जो है वो बताते हैं भगवती चरण वोरा की कैसे हम जस्टिस के लिए वायलेंस की बात कर रहे हैं। तो Philiosophy of bomb लेकर आते हैं। तो इन्होंने जो है सारे पॉइंट्स को कवर किए हैं, इस वजह से इनको जो है छह नंबर मिले हैं, जो कि बहुत अच्छा नंबर है आठ मार्क्स में अगर आपको छह नंबर मिलते हैं तो। ठीक, नेक्स्ट बच्चे ने क्या लिखा है इसको हम देख लेते हैं। तो बच्चे ने लिखा है, ठीक, देखिए, the document was written by Bhagwati Charan Vohra on the recommendation of Bhagat Singh. Bhagat Singh के रिकमेंडेशन में नहीं बल्कि चंद्रशेखर आजाद के रिकमेंडेशन में करते हैं। भगत सिंह हेल्प करते हैं उनको कंप्लीट करने में, तो आप फैक्चुअली गलत हो जाते हैं। और उसके बाद आप जो है इसकी जो एसेंस है इस क्वेश्चंस का, जो आप पूछना चाह रहे हैं एग्जामिनर कि भैया जो कल्ट ऑफ बम है उसके अगेंस्ट में जो लेके आते हैं इनकी आइडियोलॉजी क्या है, तो आपको सत्याग्रह को, वायलेंस को, नॉन वायलेंस को, जस्टिस, इनजस्टिस, इस टाइप के वर्ड से आपको क्या करने हैं, एक्सप्लेन करने हैं। इसलिए यहाँ पे इस बच्चे को डेफिनेटली जो है इतने आठ नंबर के क्वेश्चंस में बच्चा अवेयर था इस क्वेश्चन से, उसको पता था कि Philiosophy of bomb क्या है, लेकिन चूंकि आंसर फ्रेम करना नहीं आया इसलिए उसे नंबर जो है एक ही मार्क्स मिले हैं। ठीक, आ, अगला हम देखें बच्चे ने क्या लिखा है, तो बच्चे ने यहाँ पे पूरी तरीके से छोड़ दिया है। तो हम क्या करते हैं, एक बार जो है क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं, मॉडल आंसर को देख लेते हैं कि मॉडल आंसर हमारा क्या कहता है PATH IAS ACADEMY का। ठीक है, तो देखिए actually in December 1929 the revolutionary threw a bomb on the train the then Viceroy Irwin. ठीक, बैकग्राउंड हम बताएं, चूंकि आठ नंबर का प्रश्न है तो आप जरा सा भूमिका बांध सकते हैं बैकग्राउंड पे। ठीक, but unfortunately Irwin escaped unhurt, बच गया। After this Gandhi ji criticise this act of revolutionaries in an article called the Cult of Bomb, in which he referred to the viceroy, the well-wishers of the country and the youth as the obstructor in the path of the independence. In response to Gandhiji criticism, Bhagwati Charan Vora wrote an article. ये इंपॉर्टेंट है कि गांधी जी के क्रिटिसिज्म के रिस्पॉन्स में भगवती चरण वोरा एक आर्टिकल लिखते हैं जिसका नाम है Philiosophy of bomb. As per the advice of Chandrashekhar Azad, वही बच्चे ने गलती की, भगत सिंह लिख दिया था। It was written in Lucknow which was finalised by Bhagat Singh. ठीक, अब इनके हाईलाइट्स क्या है? It first try to clarify the word violence. Violence को क्लैरिफाई किया, violence is physically force applied for committing injustice, but this is not the aim of revolutionaries. The revolutionaries use physical force for justice. देखिए किस तरीके से फ्रेम हो रहा है answer. An attempt was made to give a new dimension to Gandhi's Satyagraha philosophy. Satyagraha means the urge for truth. Why only urge the use of spiritual power for its acceptance? Why is there no use of physical strength in it? The revolutionaries are exercising both spiritual and physical power. Trying to clarify the need for revolution, it was said that revolution is not merely a means to drive away foreign rulers, but revolution would end capitalism, class system and a system that privileged only a few people. It will stand the nation on its feet. It will lead to the birth of a new nation and a new society. In this book, Gandhiji was also thanked for the criticism, but it would help revolutionaries to spread their philosophy. बहुत बेहतरीन तरीके से फ्रेम हुआ है, आपको पढ़ के समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आठ मार्क्स के क्वेश्चंस को आपको क्या करने हैं, डिफाइन करने हैं। अब हमने आठ मार्क्स का देख लिया। अब लास्ट जो है हम जो है एक पंद्रह मार्क्स के क्वेश्चंस को देख के डिस्कस कर लेते हैं।
तो लास्ट क्वेश्चन पे हम सीधा चलते हैं। ये क्वेश्चन बढ़िया है। आ, यह जो प्रश्न है ये कह रहा है कि the main objective of the Morley Minto reform was, देखो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म आपको पता है, अब प्रश्न ही बता रहा है कि क्या था, was to confuse the rebellers. देखिए प्रश्न आपको बता रहा है कि was to confuse the rebellers, पहला पॉइंट। दूसरा point to divide the nationalist, तीसरा point to destroy the national unity by adopting communal electorate system. प्रश्न ही बता रहे कि भैया मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म क्या क्या कर रहा था, ठीक है, और क्यों कर रहा था, टू कम्युनल इलेक्टोरेट सिस्टम को अडॉप्ट करने के द्वारा उन्होंने ये तीन चीजें की। तो आपसे क्वेश्चन की डिमांड ये है कि इन तीन चीजों को आप क्या करें, डिफाइन करें और आंसर को क्या करें, जस्टिफाई करें, ठीक है। तो सबसे पहले जब भी आप लॉन्ग क्वेश्चंस को बनाएँगे तो लॉन्ग क्वेश्चंस जब भी आप बनाएँगे तो लॉन्ग क्वेश्चन के जो वर्ड लिमिट है उसका टेन परसेंट, ठीक है, आप जो है इंट्रोडक्शन में दे सकते हैं, आप बैकग्राउंड बता सकते हैं, थोड़ी सी भूमिका बाँध सकते हैं। उसके बाद आप जो क्वेश्चंस की डिमांड है उसको आप मेन बॉडी में लिखेंगे। उसके बाद अगेन दस परसेंट जो है आप उस आंसर को क्या कर सकते हैं, कंक्लूड कर सकते हैं, ठीक है। तो आ, इसके, इसके लिए आपको क्या करना है, आ, आपको क्या करना है, पहले आप जरा सा इंट्रोडक्शन लिखेंगे कि भाई मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म क्या था, किस तरीके से कम्युनल इलेक्टोरेट सिस्टम को अडॉप्ट किया गया, कब किया गया, क्या पर्पस था। उसके बाद आप इसकी हेडिंग डालेंगे कि ऑब्जेक्टिव क्या था, तो कंफ्यूज था, टू कंफ्यूज द रिबलर, फिर divide the nationalist and destroy the unity, और इसको आप क्या करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे कि कैसे, ठीक, और उसके बाद जो है आप कंक्लूड कर सकते हैं आंसर को, ठीक है। तो इसमें जो है बच्चे को सात नंबर मिला है, बच्चे ने बिल्कुल सही लिखा है। मैं सीधा आपको जो है अब जो है हमारा मॉडल आंसर मैं आपको बताता हूं ताकि आप समझ पाए कि लॉन्ग आंसर को किस तरीके से क्या करना है, एक्सेप्ट, अ, लिखना है, ठीक। तो देखिए पहले हमने भूमिका बांधी कि the council of India act also known as Morley Minto Reform was introduced in 1909. The principle of electorate system was recognized for the first time in India by this act. Indians got representation for the first time in the Executive Council of the Governor General and limited power were also given to the member of Central and Legislative Council. At the same time, special concession were given to Muslim. Muslim को दिया गया तो divide and rule की बात आ गई यहाँ पे। In terms of representation by this act, such as Muslim were given to the right to send more representative in proportion to the population in the central and provincial legislative council, and the income qualification for Muslim voter was also reduced as compared to Hindus. ठीक, however, the election method adopted under this act was very vague. ठीक है, जो कंफ्यूज करने की बात हुई थी लिबरल्स को यहाँ पे आ रहा है। Some used to elect local bodies, this member elected election board and this elector elected members of provincial council, then the members of this provincial council elected the member of the central council. The parliamentary system was provided by this act.
But the responsibility was not given, ये मेन पॉइंट है, ठीक। Indirect election, limited suffrage and limited power of the legislative council made the representative government a kind of mixture. At the same time, Morley explicitly stated, if it is said that this chapter of reform will help in establish or having a direct or inevitable parliamentary system in India, then I have nothing to do with it. आपने कोट कर दिया कि मॉर्ले ने क्या कहा था। In fact the government wanted to curb the boom of nationalism through this reform by giving greed to moderates and Muslims. देखिए मॉडरेट्स जो विचारधारा थे और मुस्लिम्स थे उनको एक तरीके से क्या किया गया, कंफ्यूज uh, किया गया, ग्रीड दिया गया। The government tried to appease the Muslim League and moderate as a strong weapon against nationalism and they were successful to some extent with the reforms of 1909. The public received only nominal reforms. The biggest irony in this was the responsibility of the governance was handed over to one class and power to the other class. Circumstances were created that the bitterness between the legislature and the executive increased and the relation between the Indians and the government deteriorated further with the reforms of 1909. The people wanted something else and they got something else regarding this reform. Mahatma Gandhi said, again quote कर दिया कि Morley Minto reform have destroyed us. ठीक है, तो सारी बातें किस तरीके से जो है कवर हो गई। तो आगे जो है मैं इस टेस्ट नंबर 4 का हिंदी वीडियो अलग से लेकर आऊंगा। इसके अलावा जो है इंडिया जीएस के जो और टेस्ट हुए हैं वो मैं आपको जो है एक्सप्लेनेशन कराऊंगा। तो सीरीज के साथ बने रहें। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जोहार।